कि चुनावी महसमर में विरोधियों से लड़ने के बजाए पार्टिया अपनों से ही लड़ने में मश्कूल हैं बलियालोक सभा सीट से बर्तमान सानसत भरसंग के टिकट भाजपा ने काट दिया और विरेन सिएई मस्त को टिकट दे दिया इसके बाद से भराज सिंग के समर्थकों ने विरूत करना शुरू कर दिया टिकट कटने से नाराज भराज सिंग के समर्थकों ने भाजपा कारियाले पर जमकर नारे बाजी की और धरना भी दिया इस दवरान नाराज समर्थकों ने केंदरे नेत्रित पर अपना निड़े वापस लो और विरेन सिंग मस्थ वापस जाओ के नारे लगाए दरासल भाजपा ने कल देर शाम बलिया लोगसभा से विरेन सिंग मस्थ को लोगसभा का प्रत्याशी गुशित किया था विरेन सिंग मस्थ वह दोई लोगसभा से तीन बार सांसर चुने गए हैं नहीं भाजपा सांसर भरत सिंग के समर्थकों का कहना है कि बलिया में हुए उपचुनाओं में विरेन सिंग मस्थ को पार्टी ने मौका दिया था जिसमें उन्हें सपा प्रत्याशी नीरज कि ऐसे मंसुक्त लोगसभाय उमिद्वार खीयुक्ष निकली एं और से माने फिध्रन को पार्टी ने बरत्याशी बनाया है ऐसे मश्दी को जीनिकेm 2024 भूं ho सकती है लेगि कर्म भूं बलिया नहीं है उनका कर्म भूं बदोही से बधोई से तीन बार सांशत रहे हैं, बधोई में उन्हें काम किया है, पॉटी बड़े नेता हैं.. बहुत बढ़े-बड़े निटा हुए जुनोंने चुनाव लड़ाया कमल के निसान पर, लेकिन पहली बार भरस सिंग ने उस कमल को पूर रूप से खिलाया है, इसमें कोई दोराय नहीं है, कहीं से मतांतर नहीं है, उसमें बहुत बड़े, उसकरकर्ता की भूमिका है, जो कर सारे मुद्दों को उन्होंने गमीरता से सदन में उठाया है और पहली बार बलिया में विकास की किरण दिखना शुरू हुई थी चाहे रेलवे का चेतर हो सारे जगों पर उन्होंने अपने दम पर अपने लड़ाई के बल पर और हरा सरकार के सारे मंतरियों के दरवाजे पर अपनी पहुंच बना के करकरताओं की बात पहुंचा के जनता की बात पहुंचा के उन्होंने विकास का खरम जारी सुरू करा था किया करता का माना आई कि कह Śैंधनी नितित को इस पहुंचाई नए गई हमारे जैसे का करता की मालूम है कि ensemble पार्टी का सर्वे के दारपटिकर देती है सर्वे में जो लोग दबदार थे आप भी जानते हैं जीनका बैनर पोजटर लगा था जो सब करव करता होगे, जन्ता के दर्वाजे दर्वाजे पर जारते, लेकिन कहीं से भी स्री बिरंच सिंगमास जी का बलिया में नाम नहीं था, बिरंच सिंगमास जी इसके पहले भी चुनाव लड़े हैं, 20,000 उट पाए थे, उनका पूरा परिवार बलिया में भाजपा न तो अगर ये निड़े स्विकार नहीं है और अब जब की चुनाव आ गया है, तो क्या आप धिरोद करेंगे? हम लोग सालिंता पूर्वक के निड़े तृत को बात करेंगे, कि अपना निड़े बदले, और भरसिंगो पुना, उनके कर्म के बल पे, उनके मेनत के बल पे पुनो आउसर दे, और भाजपा पुना यहांसे चुनाव जीते, कमल का चुनाव पूरा अगर अउसर नहीं दे हमारे जैसे करकरता को जो मेरे साथ बाटे हुए है, पूरा विश्वास है कि भाजपा नेत्रितु कभी भी बलिया के साथ इस तरह का कार नहीं करेगा, और हम लोग की बात सुनी जाएगी, हम लोग को बिश्वास है, क्योंकि हम लोग पार्टी के जमीनी करकरता है, पूरा आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें